हेलो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे class six subject English main reader book honeysuckle. Honeysuckle से आपका lesson number one, who did Patrick's homework. आज हम इस लेसन के क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। टोटल सिक्स TXTUALQUESTIONS हमने लिए हैं। रिटन फॉर्म में सभी क्वेश्चंस और उनके आंसर्स आपको आपकी अपनी वेबसाइट परीक्षा सफलता डॉट कॉम पर मिल जाएंगे। डिस्कस करते हैं question number one, what did Patrick think his cat was playing with? What did Patrick think his cat was playing with? Patrick ने क्या सोचा उसकी बिल्ली किसके साथ खेल रही थी? देखिए आंसर है Patrick thought that his cat was playing with a little doll. Patrick ने सोचा कि उसकी बिल्ली एक छोटी सी गुड़िया के साथ खेल रही थी। Patrick thought that his cat was playing with a little doll. Patrick ने सोचा कि उसकी बिल्ली एक छोटी सी गुड़िया के साथ खेल रही थी। बिल्कुल छोटा सा अगर आप आंसर करते हैं तो ये हो जाएगा विद ए लिटिल डोल, इतना भी आप लिख सकते हैं। एक और क्वेश्चन यहां पूछा गया है, what was it really? Patrick की जो कैट किसके साथ में खेल रही थी? पैट्रिक की बिल्ली वास्तव में किसके साथ खेल रही थी? In fact it was really a tiny man. वास्तव में ये एक छोटा सा आदमी था, छोटे कद का आदमी था। इसको भी आप बिल्कुल छोटा सा आंसर दे सकते हैं, ए टाइनी मैन, एक छोटा सा आदमी था। हमने अंडरलाइन करके रखा हुआ है, हम आपको सजेस्ट कर रहे हैं कि आप कंप्लीट आंसर लिखें, लेकिन अगर आपको याद करने में कोई दिक्कत होती है तो आप छोटा सा आंसर, इस क्वेश्चन का जो फर्स्ट पार्ट है उसका आंसर आप लिख सकते हैं विद ए लिटिल डोल, और इसका जो सेकंड पार्ट है उसका आंसर आप कर सकते हैं ए टाइनी मैन। दोबारा से देखिए, Patrick thought that his cat was playing with a little doll, in fact it was really a tiny man. Question number two देखिए, why did the little man grant Patrick a wish? Grant a wish का मतलब है वरदान देना। छोटे आदमी ने, एल्फ ने, यक्ष ने पैट्रिक को वरदान क्यों दिया? Patrick had saved the little man from a cat. Patrick ने उस छोटे आदमी को एक बिल्ली से बचाया था। So the little man granted him a wish. इसलिए उस छोटे आदमी ने पैट्रिक को वरदान दिया। बिल्कुल छोटा सा अगर आपको आंसर करना है तो यहां स्टार्टिंग में आप बिकॉज लगा देंगे, B E C A U S E, because Patrick had saved the little man from a cat. इतना आप आंसर कर सकते हैं, because Patrick had saved the little man from a cat. ये भी आपका आंसर करेक्ट होगा। What was Patrick's wish? Patrick की क्या इच्छा थी? Patrick wished that the elf should do his homework till the end of the semester. Patrick की इच्छा थी कि सत्र के अंत तक लिटिल मैन या एल्फ या आप हिंदी में कहें जो यक्ष था वो पैट्रिक का होमवर्क करे, पैट्रिक का गृह कार्य करे, ये पैट्रिक की इच्छा थी। स्तर के अंत तक पैट्रिक का गृह कार्य एल्फ करे, पैट्रिक को खुद अपना होमवर्क ना करना पड़े, ये उसकी इच्छा थी। दोबारा से आंसर देखिए, Patrick wished that the elf should do his homework till the end of the semester. Semester की स्पेलिंग अच्छे से करेंगे, S E M E S T E R, semester. अगर आपको बिल्कुल छोटा सा आंसर देना है तो आप कर सकते हैं that the elf should do his homework, full stop लगा देंगे, that the elf should do his homework, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Question number 4, in what subjects did the little man need help to do Patrick's homework? Patrick का गृह कार्य करने में एल्फ को, यक्ष को, छोटे आदमी को किन किन विषयों में मदद की जरूरत थी? आंसर है he needed help in maths, English and history. उसको मैथ्स यानी कि मैथमेटिक्स यानी गणित, इंग्लिश अंग्रेजी एंड हिस्ट्री इतिहास, ये तीन विषय बतलाए गए हैं जिनमें एल्फ को पैट्रिक का होमवर्क करने के लिए हेल्प की जरूरत थी, मदद की जरूरत थी। बिल्कुल छोटा सा आंसर आपको देना है तो आप कर सकते हैं in maths, English and history. Question number 5, how did Patrick help him? Patrick ने लिटिल मैन की अपना होमवर्क पूरा करवाने में किस प्रकार हेल्प की, किस प्रकार मदद की? Patrick pronounced the spellings. Words की जो स्पेलिंग्स होती हैं पैट्रिक ने उनका प्रोनाउंस किया, उनका उच्चारण किया। He also found words from the dictionary. जो डिक्शनरी थी, शब्दकोश में से पैट्रिक ने वर्ड्स ढूंढे। पैट्रिक ने डिक्शनरी में से वर्ड्स ढूंढे, शब्द ढूंढे। पैट्रिक प्रोनाउंस्ड द स्पेलिंग्स। अब यहां आपको प्रोनाउंस्ड जो वर्ड है ये याद करने में दिक्कत आती है तो आप यहां told, T O L D, told लिख देंगे, उसकी स्पेलिंग लर्न करना आपको इजी रहेगा, आसान रहेगा। Patrick told the spellings, he also found words from the dictionary. ऐसे भी आप आंसर कर सकते हैं। Patrick pronounced the spellings, he also found words from the dictionary. Question number 6, who do you think did Patrick's homework? आप क्या सोचते हैं अंततः पैट्रिक का गृह कार्य किसने किया? देखिए, the little man needed Patrick's help to complete the homework. The little man needed Patrick's help to complete the homework. Patrick का गृह कार्य पूरा करने में लिटिल मैन को, छोटे आदमी को पैट्रिक की मदद की जरूरत थी। Patrick had to help him. Patrick को उसकी मदद करनी पड़ी अपना गृह कार्य पूरा करवाने में। पैट्रिक को लिटिल मैन की, एल्फ की, यक्ष की मदद करनी पड़ी। So according to me Patrick himself did his homework. इसलिए मेरे हिसाब से पैट्रिक ने खुद अपना गृह कार्य किया, किसी और ने नहीं किया, पैट्रिक ने खुद अपना गृह कार्य किया। The, the, uh, little man needed Patrick's help to complete the homework. Patrick had to help him. So according to me, Patrick himself did his homework. Students, आपका lesson number 1, who did Patrick's homework के क्वेश्चन आंसर्स हमने यहाँ पर डिस्कस किए हैं। आपके नेक्स्ट लेसन के क्वेश्चन आंसर्स के साथ अगली वीडियो में आपसे फिर होगी मुलाकात। Thanks, have a nice day.